Hello everyone, welcome back to Padhle 11th। So भाई आप लोग कैसे हो? आई होप आप सभी अच्छे हो। एंड आज हम लोग डिस्कस करेंगे अपना linear inequalities का लेक्चर नंबर टू। सो आप लोगों ने फर्स्ट लेक्चर कवर किया तो बहुत बेसिक सा हमने बात की थी, हम आ, बात की थी वहां पर कि linear inequalities होती क्या है। सिंगल वेरिएबल पर डिस्कशन किया था, देन डबल वेरिएबल पर बात की थी और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी हमने सीखा था कि किस तरीके से कौन सा एरिया वो कवर करेगा। तो ओरिजिन को लेकर के हमने स्ट्रेट लाइन के बारे में बात किया था कि भाई ये upper half, lower half, left और राइट किसको ये कवर करने वाला है, ठीक है। सो आज की क्लास में हम वहां से आगे की बातें करने वाले हैं। If you remember last class में मैंने बताया था कि हम लोग जो टू वेरिएबल्स वाली इक्वेशंस पढ़ रहे हैं उन्हीं की मोर देन टू इक्वेशंस मिलेंगे और उनको कंबाइन करके हम लोग सॉल्यूशन फाइंड आउट करने वाले हैं। So let's start. तो आज की क्लास का है solution of system of linear inequalities in two variables. Basically हमारे पास सिस्टम होगा। सिस्टम किसे कहते हैं? More than one equation if you have, that is called a system. तो सिंपली एक एग्जांपल लिया, a one x plus b one y plus c one greater than zero, a two x minus b two y less than or equal to zero, x greater than or equal to zero, y greater than or equal to zero. So like मैंने पूरा का पूरा पॉसिबल सिचुएशन आपको बता दिया। तो इस तरीके से एक सिस्टम मिलेगा अपने को। इस सिस्टम को पहले वन टू थ्री फोर चारों सिस्टम को एक ही कोऑर्डिनेट प्लेन्स पर, एक ही एक्स वाई प्लेन पर अपने को ड्रॉ करना है। क्या करना बेटा? पूरे को ड्रॉ करना है, अकॉर्डिंगली देखना है कि ये कौन सा पार्ट कंटेन करेगा, ये कौन सा पार्ट, ये और ये। फिर इन चारों का जो कॉमन पार्ट होगा दैट इज द आंसर. उन चारों का कॉमन पार्ट जो है बेटा वो अपना कॉमन uh, पार्ट ही अपना आंसर बनेगा, ठीक है। सो, सबसे पहले एग्जांपल से बात करते हैं, solve the system of inequalities. यहाँ पर अपने पास टू इक्वेशंस हैं, three x minus seven less than five plus x, eleven minus five x less than or equal to one. आप लोग आराम से देखो, यहाँ पर सिर्फ एक वेरिएबल में बात चल रही है, सिर्फ एक वेरिएबल है। तो बेसिकली यहाँ पर करना क्या है, equation number one we have, equation number two we have, इन दोनों को कैलकुलेट करके उनका इंटरसेक्शन निकालना है। चलो, तो x की वो वैल्यूज निकालनी जो दोनों इनइक्वालिटीज को साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई करेंगे। तो यहाँ पर three x minus x less than five plus seven, x को उधर लेकर के आ गए तो साइन चेंज हो जाएगा, माइनस सेवन को उधर लेकर गए तो प्लस सेवन। तो ये है अपना twice of x less than twelve. तो यहाँ पर x जो है लेस देन सिक्स, तो x की वैल्यू आ गई सिक्स से छोटी, इक्वेशन नंबर ए।
एक रिप्लाई यहाँ से आ गया, एक आंसर यहाँ से आ गया, x की वैल्यू सिक्स से छोटी है। सेकंड अपने पास क्या है, eleven minus five x less than और इक्वल टू वन। आराम से ध्यान देना क्या लेस देन है और क्या इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पर लेस देन और इक्वल टू वन की बात हो रही है। इलेवन मैंने वन को उधर शिफ्ट किया तो माइनस के साइन के साथ और minus five x less than और इक्वल टू जीरो, तो ये बट अपना क्या है, ten less than five x इधर ले आएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, it is plus five x. Okay, five x greater than और इक्वल टू टेन, सेम इक्वेशन लिखिए थोड़ा उसको रिफाइन फॉर्म में। अब क्या करो, फाइव से डिवाइड करो, फाइव से डिवाइड करोगे पॉजिटिव है, डिवाइड करने पर क्या मिलेगा, x ग्रेटर देन और equal to two. Equation number B. A और बी दोनों को कंबाइन करके हमें आंसर निकालना है। तो ए क्या कह रहा है अपने पास, x लेस देन सिक्स, और बी क्या कह रहा है, x ग्रेटर देन और इक्वल टू टू। सो यहाँ पर नंबर लाइन बनाया, एक टू और एक सिक्स, हमेशा नंबर लाइन पर left to right increasing order में लिखेंगे। तो कह रहा है सिक्स से छोटा, ये कह रहा है टू या टू से बड़ा। तो यहाँ पर इंटरसेक्शन की बात करें तो क्या मिल रहा है, x belongs to two to six, six यहाँ पर अब बात आती है कि कौन इंटरवल, ओपन इंटरवल में आएगा, कौन अपना क्लोज इंटरवल में आएगा। सो टू के पास जाओ, यहाँ पर टू पर भी सॉलिड लाइन, यहाँ पर भी सॉलिड, इट मीन्स टू दोनों जगह इंक्लूड है, तो हम टू को इंक्लूड करेंगे। और आप लॉजिकली सोचोगे तो सिक्स से छोटा क्या इस इंटरवल में टू आता है? यस, यहाँ पर टू इंक्लूड है, सो टू यहाँ दोनों में इंक्लूड है तो टू को हम इंक्लूड करेंगे। Now come to the six. Okay, यहाँ पर देखो ये सॉलिड सॉलिड लाइन है तो ये सिक्स को इंक्लूड करता है, बट ये सिक्स को इंक्लूड नहीं करता। सिक्स पर इक्वलिटी का साइन नहीं है, तो एक जगह भी कंफर्मेशन हो गया कि इक्वलिटी का साइन नहीं है, तो डेफिनेटली उन दोनों का इंटरसेक्शन लेने पर सिक्स नहीं आएगा, तो यहाँ ओपन इंटरवल, तो ये अपना आंसर है, x belongs to two to six for this question. तो x की वैल्यू टू से सिक्स के बीच में जितनी भी आएंगी वो सारी वैल्यूज इन दोनों इनइक्वालिटीज को सेटिस्फाई करेंगी, ठीक है। ओके, यहाँ पर मैं आपको कुछ बेसिक्स और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करते हैं। चलिए, ए लेस देन बी लिखा हुआ है, तो जब मैंने आपको बोला कि इनको रेसिप्रोकल करेंगे, है ना, या इनको मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो डिपेंड करेगा किस नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करोगे, ठीक है। तो आज सारी बेसिक बेसिक से एक बार बातें करते हैं। तो छोटा सा एग्जांपल मैंने लिया कि लिखा हुआ है three is less than seven, perfect, and at the same time you have minus three is greater than minus seven, same उठा लिया।
अभी इसका रेसिप्रोकल करोगे, ये पॉजिटिव है, मतलब थ्री और सेवन दोनों नंबर हमारे पॉजिटिव हैं, तो मैंने कहा इनका रेसिप्रोकल करोगे, रेसिप्रोकल मतलब उल्टा, three upon one, seven upon one, so one upon three, one upon seven, तो इनकी इनइक्वालिटी का साइन भी रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा। So one by three is greater than one by seven, ये बात तो पता है, कैसे देखते हैं कि इनका डिनोमिनेटर सेम बनाते हैं, तो इसको सेवन से इसको थ्री से, तो ऊपर आएगा सेवन, इधर थ्री और डिवाइड में twenty one, so it is right. तो जब हमारी इनइक्वालिटी लगी है दो पॉजिटिव नंबर्स के बीच में, है ना, और उनका हमें रेसिप्रोकल करने को बोलेंगे, तो हम आराम से रेसिप्रोकल करके साइन को चेंज कर देंगे। यहाँ पर बोला है कि माइनस थ्री बड़ा है माइनस सेवन से, क्या सही बात है? बिल्कुल सही बात है। अब इनका रेसिप्रोकल किया तो minus one by three minus one by seven, दोनों नेगेटिव नंबर है, तो रेसिप्रोकल करके साइन भी अपना चेंज कर दो। इसको भी आप चेक करना चाहोगे तो आप क्या करोगे भाई कि सेवन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, सेवन से ऊपर नीचे, तो डिनोमिनेटर सेम हो गया, इधर माइनस सेवन इधर minus three, which one is greater than minus three is greater than minus seven. So definitely जब हमारा पॉजिटिव से पॉजिटिव में, नेगेटिव से नेगेटिव में डिस्कशन चल रहा है इनइक्वालिटीज के बीच में, क्वेश्चन अपने को रेसिप्रोकल करने के लिए बोलता है, सो हम सिंपली रेसिप्रोकल करके इनइक्वालिटी का साइन जो भी उसका ऑपोजिट बना देते हैं। इंटरेस्टिंग थिंग, जैसे ही यहाँ पर आ गया कि हमारा x जो है माइनस थ्री से बड़ा है और सेवन से छोटा है, बात सही लिखी है, माइनस थ्री से बड़ा सेवन से छोटा। अब मैं आपसे कहती हूँ इसका रेसिप्रोकल करो, तो बच्चे क्या करते हैं, रेसिप्रोकल करेंगे, बोले मैम ने बताया था, और साइन चेंज कर देंगे। जरा देखो पढ़ते हुए कैसा लग रहा है कि यह भी लिखा था कि माइनस थ्री से बड़ी है और सेवन से छोटी है, यहाँ पर क्या आ रहा है कि माइनस वन बाई थ्री से तो छोटी है और वन बाई सेवन से बड़ी है, इसका कोई मीनिंग है क्या? Value minus one by three से छोटी, तो छोटी मतलब माइनस वन माइनस टू इधर इस डायरेक्शन में चला गया, और ये कह रहा है वन बाई सेवन से बड़ी इधर चला गया। तो कभी भी ऐसे इस तरीके से काम नहीं करेंगे, जब भी नेगेटिव से पॉजिटिव में जाएगा तो इस तरीके से हम काम नहीं करेंगे। देन इसको लिखो, इसको लिखने का तरीका क्या करेंगे कि हमारा जो x है वो माइनस थ्री से बड़ा और जीरो से छोटा, मतलब नेगेटिव को अलग रखेंगे पॉजिटिव को अलग रखेंगे। तो माइनस थ्री से जीरो का सीन अलग लिया, एंड एंड हमारा x जो है जीरो से बड़ा और सेवन से छोटा। Is it clear? Minus three से सेवन, तो मैंने माइनस थ्री से जीरो, जीरो से सेवन वाला सीन बना दिया। अभी ये नेगेटिव में है, ऐसे कैसे पता चल रहा है कि मैम जीरो, जीरो से जस्ट छोटा नंबर, जीरो से जस्ट छोटा नंबर कैसा होता है, नेगेटिव। तो आपको जरा से भी कंफ्यूजन है, you can write down minus zero, although it's like nothing. Zero लिखो, माइनस जीरो प्लस जीरो, जीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करके लिखो, इट इज ऑलवेज जीरो।
एंड हियर जीरो से बड़ा सेवन से छोटा, सारे positive. Now you have to do reciprocal, तो यहाँ पर minus one by three sign change क्योंकि सारा नेगेटिव है, वन अपॉन एक्स और ये माइनस वन अपॉन जीरो, इसलिए माइनस लगवाया था कि रेसिप्रोकल करते हुए आपको you know समझ में आएगा कि माइनस वन बाई जीरो हुआ, अदरवाइज फिर आप कंफ्यूज होते रहोगे। जीरो से जस्ट छोटा नंबर है, इट इज डेफिनेटली नेगेटिव, उसका रेसिप्रोकल करोगे तो रेसिप्रोकल करने से साइन चेंज नहीं होता, if it is negative then it is negative. तो जीरो से जस्ट छोटा नंबर नेगेटिव, रेसिप्रोकल किया तो बहुत बड़ा नंबर नेगेटिव। जीरो से जस्ट छोटा नंबर बहुत छोटा नंबर है, जितने छोटे नंबर को आप रेसिप्रोकल करोगे उतना ही वो बड़ा नंबर बन जाएगा। तो ये minus one by zero a very big negative number. यहाँ पर रेसिप्रोकल किया one upon zero sign change, one upon x sign change, one upon seven. तो यहाँ से क्या निकला कि माइनस वन बाई थ्री से छोटा वन अपॉन एक्स और माइनस इन्फिनिटी से बड़ा एंड इन्फिनिटी से छोटा वन बाई एक्स और वन बाई सेवन से बड़ा। अभी पढ़ने में अच्छा लग रहा है कि माइनस इन्फाइनाइट से माइनस वन बाई थ्री, तो इसको और अच्छे से लिख लो, वन बाई एक्स की value minus one by three से छोटा, माइनस इन्फिनिटी से बड़ा और वन बाई एक्स जो है हमारा इन्फिनिटी से छोटा और वन बाई सेवन से बड़ा। तो ये अपना कंबाइंड आंसर है इस, जब ये आपको ये दे रखा है और इसका रेसिप्रोकल करने के लिए बोला जाता है तो, तो कैसे लिखोगे, one by x belongs to minus infinite to minus one by three and है तो union one by seven to infinite. ये एक्स तो इसका रेसिप्रोकल करके this is the answer that you are getting. Clear, समझ में आ गया? एक एग्जाम्पल और कर लेंगे बीच में, वो मैं आपको दूंगी और आप उसको प्रैक्टिस करोगे, ठीक है? यहाँ तक समझ में आ गया? चलो, show that the following system of linear inequality has no solution. Let's see, हमें नहीं पता कि सॉल्यूशन है कि नहीं है। यहाँ पर देखो सबसे पहले number one, x plus two y less than और equal to three. Number two, second दे रखा है three x plus four y greater than twelve. Number three, x greater than और equal to zero. Number four, y less greater than और इक्वल टू वन। चार अपने पास इक्वेशंस हैं। अब आ जाओ, एक एक करके काम करेंगे। हमने एक लाइन के लिए तो सीखा था, तो एक समझो अपने पास अभी सिर्फ पहली लाइन है। फर्स्ट लाइन लिखा x plus two y equal to three, ऐसे ही सोचोगे तो यहाँ पर x की वैल्यू जीरो पुट करो एक बार, तो जीरो पुट करते ही y मिलेगा अपने को three by two, that is डेढ़। और y को एक बार जीरो पुट करो सो x अपने को मिल जाएगा थ्री। तो three comma zero one two three, एक तो ये पॉइंट है थ्री कॉमा जीरो, ठीक है, और एक zero comma three by two, तो zero comma three by two मैंने कहीं यहाँ पर ले लिया।
ठीक। सो इन दोनों को ज्वाइन करके एक लाइन बन गई, वो ये लाइन है। अब हमें देखना है, वो कह रहा है x plus two y lesser than equal to three, तो किस तरीके से बताया था मैंने, कैसे चेक करना है अपने को? अ, यहाँ पर जो है x plus two y less than और equal to three, put zero comma zero, zero zero substitute करके देखो, क्यों इस लाइन ने कोऑर्डिनेट प्लेट को आइदर दिस पार्ट और दिस पार्ट टू पार्ट में डिवाइड किया है। सो आप जब सब्सटीट्यूट करोगे you will get an idea कि या तो वो जीरो को कंटेन करेगा जीरो कॉमा जीरो को, या फिर नहीं करेगा। सो पुट करो यहाँ पर zero plus zero less than और equal to three, zero less than और equal to three, is it correct? क्या इन्होंने जो बात बोली है वो सही बात बोली है? क्या लगता है आपको? एब्सोल्युटली राइट, जीरो थ्री से छोटा है, इसका मतलब हमारा ये जो, अ, दे रखा है इनइक्वालिटी ये ओरिजिन को कंटेन करेगा, ओरिजिन को कंटेन करेगा मतलब तो ये इधर वाला पोर्शन जो है अपना आंसर का पार्ट है। अभी इस एक इक्वेशन के लिए हमें एक ही को सबको यही बनाना है। अब आ जाओ इस दूसरे वाले के लिए बात करते हैं। ये कह रहे हैं three x plus four y equal to बारह, ठीक। यहाँ पर मैंने कहा कि आप x equal to zero put करो तो y निकलेगा क्या, four y equal to twelve, तो थ्री निकल गया। और जब मैंने y equal to zero put किया so three x equal to twelve, x निकल गया अपना फोर। तो एक पॉइंट आ रहा है फोर कॉमा जीरो, तो डेफिनेटली फोर कॉमा जीरो यहाँ पर होगा, है ना, फोर कॉमा जीरो यहाँ पर आ गया। और एक पॉइंट अपना zero comma three, zero comma three ये डेढ़ है तो इसका जस्ट डबल कर दिया जीरो कॉमा थ्री, ठीक। अच्छा, अब जब आपको कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो जाए ना, अब ये आराम से देखो इनका इंटरसेक्शन पॉइंट मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ऐसे जाएगा और आगे का इंटरसेक्ट करेंगे, तो हमें इन दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन पॉइंट भी निकालना होगा, वन और टू का। तो intersection point, intersection point of one and two, तो ये है अपने पास x plus two y equal to three, equation number one. और सेकंड वन अपने पास है three x plus four y equal to twelve, right. तो यहाँ पर इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, वन को टू से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखो तो two x plus four y equal to six, subtract करोगे एक्स कट गया equal to six, x equal to six आ चुका है। एक्स की वैल्यू सिक्स किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, मैंने यहाँ सब्सटीट्यूट किया six plus two y equal to three, तो two y equal to minus three, so y equal to minus three by two. तो ये दोनों लाइन किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे, six comma minus three by two. X positive y negative, x positive y negative, which quadrant? Definitely it is fourth quadrant. So हमने ऑल मतलब ऑलरेडी एक आइडिया लगा ही लिया था कि ये आ गई, और ये पॉइंट फोर है तो फाइव कॉमा सिक्स, तो यहाँ पर अपनी दोनों लाइन जो इंटरसेक्ट करेंगी, तो इस लाइन को ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर लिख दो, ये सेकंड लाइन है, ये अपनी पहली लाइन है, ठीक है। अब आ जाओ, ओके, यहाँ पर अब बात करते हैं कि जीरो कॉमा जीरो का सब्सटीट्यूट करने पर इसका क्या रिएक्शन है। Three x plus four y greater than twelve ये लिखा हुआ है। Okay, x plus three x plus four y greater than और sorry greater than twelve, zero comma zero को पुट किया तो zero plus zero greater than twelve, तो zero greater than twelve, is it true? No, zero twelve से बड़ा है, मतलब ये जीरो कॉमा जीरो को कंटेन नहीं करेगा। तो इस लाइन के लिए सोचो, ये जो लाइन जा रही है व्हाइट वाली सेकंड नंबर, तो इसके लिए या तो ये लोअर पार्ट या फिर ये अपर पार्ट। लोअर पार्ट में देखोगे तो ओरिजिन आएगा, ओरिजिन को कंटेन नहीं करेगा क्योंकि वो ट्रू नहीं है, तो ये अपर वाला पार्ट जो है भाई साहब कंटेन करेंगे। तो यहाँ पर ये इसके लिए ये वाला पोर्शन चलेगा। अच्छा, यहाँ तक तो ठीक है। अब आराम से आओ, ये व्हाइट वाला लाइन इधर जा रहा है, ये भी लेगा, और इधर क्या था, ब्लू वाला लाइन इसके नीचे आ रहा था, राइट। तो ये बीच में इनका कुछ कॉमन पार्ट आया है, ये हमने पता नहीं था भाई पहले कि इधर जाएगा, इसलिए उधर वाला पार्ट। अब आराम से सोचो कि ये ये जो पार्ट दिख रहा है ये कॉमन है, ये ब्लू से मैंने जो डार्क किया है इन दोनों लाइन का कॉमन है, क्योंकि अदरवाइज ये इधर भाग रहा है, ये इधर भाग रहा है, और ये आगे इनका ब्रॉड होता जाएगा, है ना, इनके बीच का डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। ओके चलो जी, कुछ तो इंटरसेक्शन निकला। अब अपने पास आ चुका है नंबर थ्री, x greater than और इक्वल टू जीरो। क्या कह रहा है? X ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। शायद आपको याद हो तो फर्स्ट क्लास में मैंने बताया था कि x ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो मतलब पॉजिटिव एक्स एक्सिस हमेशा दिस वन। तो ये सिनेरियो, ये पूरा का पूरा, ठीक है, मतलब आपका y एक्सिस के लेफ्ट में, तो इधर वाला पार्ट, तो मतलब अभी भी कुछ तो कॉमन आ गया, इधर जाएगा। चलो जी, x पॉजिटिव की बात कर दी। अब सेकंड नंबर पे जो इन्होंने ये बोला ये खतरनाक है, y ग्रेटर देन और इक्वल टू वन, ये वन बाई टू है, थ्री बाई टू है, तो वन बाई टू का यहाँ पर वन यहाँ ले लो, तो ये y इक्वल टू वन एक लाइन बनेगी, y equal to one line, ठीक है। अब कंफ्यूज मत हो जाना, एक साथ बहुत सारी लाइंस आ चुकी हैं, तो ये y इक्वल टू वन लाइन है। और वो कह रहा है कि y की वैल्यू जो है वन या वन से बड़ी, y का वैल्यू वन और वन से बड़ा, तो ये बस ऊपर की बात करेगा, मतलब सारे अलग अलग दिशा में भाग रहे हैं, एक उत्तर एक दक्षिण, नॉर्थ सॉरी पूर्व पश्चिम, something like that. So see वहां पे अपना ब्लू वाला जो था वो कॉमन पार्ट था अपनी दो स्ट्रेट लाइन का। देन हमें बोला एक्स पॉजिटिव, तब भी हमें कुछ होप थी कि ये आएगा, बट जैसे ही इन्होंने बोला कि वाई पॉजिटिव, तो देख रहे हो कॉमन पार्ट कुछ है ही नहीं। मतलब मैं बाकी की चीजें इरेज करती हूँ तो शायद तुम्हें थोड़ा सा आइडिया लगेगा। कॉमन पार्ट के लिए मैंने रहने दिया, ये सब हटा दिया, ठीक है, यहाँ से ही मैंने हटाया ये लाइन, ये लाइन और एक एक्स का, तो ये पार्ट हमारा अभी भी तीनों का कॉमन था, सारे हट गया। ये पार्ट अपना तीनों का कॉमन था, एक तो ये लाइन जा रही थी अपनी और एक ये लाइन जा रही थी, इधर से ये लाइन जा रही थी, तो ये पार्ट अपना सबका कॉमन था। जब एक्स पॉजिटिव था उसमें ये भी आ जाएगा क्योंकि इधर भी एक्स पॉजिटिव, लेकिन वाई ऊपर, तो इस ग्रीन वाले का और इस छोटे से पार्ट का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। मतलब हम इन तीनों की बात करें, इन तीनों का सॉल्यूशन है, इन तीनों का कॉमन सॉल्यूशन यही पार्ट बनेगा, मतलब और भी आगे जाएगा ऐसे। लेकिन जैसे आपने बोला कि y की वैल्यू वन या वन से बड़ी होनी चाहिए, हमारा हमारा जो रिजल्ट आ रहा है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में आ रहा है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कट करेंगे आपकी दोनों लाइंस, जहां पर x पॉजिटिव y नेगेटिव है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में मतलब y हमेशा नेगेटिव होगा, लेकिन अपने पास जो फोर, फोर्थ इक्वेशन है that is y greater than और इक्वल टू वन, हमेशा क्या कह रहा है, y की वैल्यू वन या वन से बड़ी होनी चाहिए। Y की वैल्यू वन से बड़ी मतलब हमेशा फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहा है, तो हमारा आंसर तो फोर्थ में जा रहा था, तो ये एक दूसरे के ऑपोजिट जा रहे हैं। तो आप यहाँ पर लिखोगे there is no solution because there is no solution, मतलब क्वेश्चन सही कह रहा था, prove that there is no solution because they are not containing any common area, they are not containing any common region, ठीक है, that's it. So answer is इसका नो सॉल्यूशन। तो कह रहा था show that the following system of linear inequalities has no solutions. तो यहां से हम लोग क्लैरिफाई करेंगे कि यस इनका कोई भी कॉमन सॉल्यूशंस नहीं, ठीक। चलो ऑलमोस्ट सिमिलर हम एक और क्वेश्चन करते हैं, but it is simpler than that. Solve the following system of inequalities graphically. 5x plus 4y less than or equal to 40. तो वही अपना पहली अपने पास इक्वेशन है, इसको लिखा 5x plus 4y equal to 40. Straight line के जैसे ट्रीट करेंगे, x को जीरो पुट किया तो y कितना मिलेगा, जीरो, तो y हो गया अपने पास 10। जब y को जीरो पुट किया तो x कितना हो गया अपने पास 8, ठीक है। तो x zero y ten, something like that, zero comma ten, और x eight y zero.
ये लाइन बन गई, ठीक। अपने पास एक लाइन बन चुकी है जिसमें कह रहा है कि five x plus four y less than और इक्वल टू फोर्टी आएगा। Five x plus four y less than और इक्वल टू फोर्टी है तो सेम अब इसमें ये और ये तो अपने को एक ही काम आता है, जीरो कॉमा जीरो पुट करके देखो यहाँ पे zero plus zero less than और इक्वल टू फोर्टी, तो zero less than equal to forty, it is true और नॉट? कैसा लग रहा है? यस इट इज ट्रू। तो ये ट्रू है तो इसका मतलब ये आपके ओरिजिन वाले पार्ट को कंटेन करेगा, क्योंकि ओरिजिन के लिए ट्रू आ रहा है, तो ये अपना सारा शेडेड रीजन हो गया। ये इनफाइनाइट तक चलेगा सारा सीन, ठीक। अब आगे आ जाओ, क्या कह रहा है नेक्स्ट अपने सामने है x ग्रेटर देन और इक्वल टू टू, x की वैल्यू टू या टू से बड़ी होनी चाहिए। तो देखो यहाँ पर ये एट लिया तो मुझे कहीं यहाँ पर टू लेना पड़ेगा, ये ले लिया हमने टू कॉमा जीरो, एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू टू या टू से बड़ी। तो अब आराम से देखो ये x equal to two line है, x equal to two line, एक लाइन जो हमेशा आपके y एक्सिस के पैरेलल, क्योंकि x की वैल्यू हमेशा टू रहेगी इस लाइन पर। अब वो कह रहा है कि x की वैल्यू आपकी टू या टू से बड़ी होनी चाहिए, सो ये आपका इस डायरेक्शन में मूव करेगा। तो देखो कॉमन पार्ट क्या मिल रहा है आपको, कुछ आइडिया लग रहा है? तो यहाँ से ये इधर के लिए बात कर रहा था, ये इधर के लिए बात कर रहा है, तो ये हमारा कॉमन, मतलब ये इसके सारा नीचे वाला कॉमन पार्ट अपने पास हो चुका है। क्लियर? अभी दो का तो कॉमन पार्ट निकल गया, हटा दिया सारा, इधर से मैंने इनको हटा दिया। हमने ये x equal to two line है, ये वाली line x equal to two है, तो x की वैल्यू टू से बड़ी और ये इधर ये वाला पार्ट कंटेन कर रहा था, तो हमने ये कॉमन पार्ट निकाल दिया, ये कॉमन पार्ट अपना आंसर का पार्ट है, ये एलोन भी हटा दो, ठीक। इतनी बात क्लियर है। अब आगे क्या कह रहा है, y ग्रेटर देन और equal to three, y greater than और इक्वल टू थ्री। अच्छा, अब y की वैल्यू थ्री देखनी पड़ेगी, ये y एक्सिस है, तो हमें पता है कि ये जीरो कॉमा टेन, तो हमें यहाँ पर कहीं जीरो कॉमा थ्री लेना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बनाएंगे y इक्वल टू थ्री, एक लाइन बनाएंगे y इक्वल टू थ्री। तो y इक्वल टू थ्री लाइन क्या होती है, एक line which is parallel to a line which is parallel to x axis. तो ये लाइन है y इक्वल टू थ्री। अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि y की वैल्यू थ्री या उससे बड़ी, तो देखो y की वैल्यू थ्री, थ्री से ऊपर जाएगा, तो ऊपर हमें पता है बस ये अपने पास कॉमन एरिया आ चुका है। This is the solution.
तो जिसमें हम ट्राई करेंगे ये अपने पास जो पॉइंट्स है ना ए बी सी, ये पॉइंट्स को निकालते हैं बस। मतलब अभी आपको नहीं निकालना, ऐसा क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला, बट क्वेश्चन इन फ्यूचर आपको बोलता है, तो हमारा मोटिव है सिर्फ इन्हीं पॉइंट्स को कैलकुलेट करना, क्योंकि यहाँ तक ये लाइन के इधर वाला पार्ट था, जब बोला कि एक्स के उधर जाएगा तो ये पार्ट उधर हो गया, तो ये कॉमन एरिया चल रहा था। अब जैसे बोला y इक्वल टू थ्री से ऊपर, तो ये पार्ट आ चुका है, तो ये लाइन y इक्वल टू थ्री, ये लाइन x इक्वल टू टू। तो यहाँ पर सबसे पहले b पॉइंट के कोऑर्डिनेट कोई मुझे बताएगा? B पॉइंट के कोऑर्डिनेट कोई बताएगा? पहले देखो b है क्या पॉइंट, b हमारा है y इक्वल टू थ्री पर, तो b का y कोऑर्डिनेट तो थ्री हो गया और x क्या है टू, तो x कोऑर्डिनेट टू, तो b का x coordinate two, y coordinate three. अच्छा a के बारे में बात करें तो a किस पर है, y इक्वल टू थ्री लाइन पर है a, तो a का y कोऑर्डिनेट थ्री, a और किस लाइन पर है, येलो लाइन पर। ये येलो लाइन कौन सा बेटा अपना, दिस वन। तो यहाँ पर जब y इक्वल टू थ्री है तो थ्री पुट कर दो, five x plus four into three equal to forty, तो five x equal to forty minus four into three twelve, so this is your eight and two two, तो five x equal to twenty eight, तो x यहाँ से निकल गया है ट्वेंटी एट बाई थ्री, तो definitely it is something greater than five, ठीक है। ओके, नाउ हमारे पास सी पॉइंट है, सी ये पॉइंट है, सी इन दोनों लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो this is your x equal to two. अब यहाँ पर x equal to two put कर देते हैं, two into five plus four y equal to forty, तो यहाँ से four y equal to forty minus ten which is equal to thirty, so y निकल के आ चुका है thirty divide by four, so definitely it is fifteen by two, so this is fifteen by two. तो हमारे पास सिर्फ ये तीन पॉइंट्स के बीच का जो ट्रायंगल है वो निकला है। जब आप थोड़े से बड़े हो जाओगे, I mean in the twelfth class, हमारे पास एक चैप्टर आएगा एरिया कैलकुलेट करने का, तब भी आप ऐसे ही क्वेश्चन करोगे, तब आपके सामने ऐसे क्वेश्चन आएंगे, फिर आपको याद आएगा अच्छा मैम ने तब भी बता दिया था अपने को, क्योंकि हो सकता है शायद अभी आपके सिलेबस में ये चीज़ें निकालने को नहीं है, but this is the idea like how to calculate these points. Clear है? कर लोगे, इससे ज़्यादा हम एरिया की बात नहीं करेंगे वरना तब क्या पढ़ने वाले हैं। तो ये अपने पास अपना सोल्यूशन आ चुका है। क्लियर? आपका जो पेपर होगा ये थ्योरेटिकल है, बेसिकली आप आराम से लिखोगे, ऑब्जेक्टिव पेपर नहीं सब्जेक्टिव पेपर है, तो आपको प्रॉपर ये बनाना होगा इस तरीके से डायग्राम रफ बना करके, हाँ this is your shaded region is the solution. Next question पर आ जाओ, solve the following system of inequalities graphically. क्या कह रहा है, x plus two y less than equal to eight, two x plus y less than और equal to eight, x greater than और equal to zero, y greater than और equal to zero.
एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ठीक है। पहली लाइन की बात करें x plus two y equal to eight, इसको ड्रॉ करना है तो वही number one put x equal to zero, तो y निकलेगा अपने को four, and number two y equal to zero put किया तो x निकलेगा अपने को एट, ठीक है। तो क्या क्या पॉइंट्स है, zero comma four, zero comma four यहाँ पर ले लिया, और दूसरा है अपने पास एट कॉमा जीरो कुछ यहाँ पर ले लिया, ठीक है। तो ये ऐसे बन गया, क्लियर। ये पहली लाइन बनी है, ये क्वेश्चन नंबर वन लिख लो इस तरीके से। अभी यहाँ पर हमें बात करनी पड़ेगी कि एरिया बेसिकली कौन सा पार्ट इसका आंसर होगा, अपर और लोअर वाला। तो ये दे रखा है अपने को क्या, x plus two y less than और इक्वल टू एट, तो क्या करना है, put x zero and y zero. अपने को तो एक ही फंडा पता है, x zero y zero substitute करो, zero plus zero less than और इक्वल टू एट, तो जीरो छोटा है आठ से, बिल्कुल बात सही है। तो ये भाई साहब इधर की तरफ भागेंगे, ये वाला पूरा, ये वाला पूरा, इतना लिखने से ऐसा नहीं बस यहीं पे है, मतलब इसका यही है। थोड़ा सा हमने सुंदर सा बनाने की कोशिश की है, ऐसे भर नहीं देंगे, ठीक है। पहली बात हो गई। सेकंड अपने पास है two x plus y, two x plus y less than और इक्वल टू एट, तो पहले तो आपने लिखा इसको two x plus y equal to eight, तो x equal to zero put किया तो y निकल जाएगा एट, और जब y equal to zero put किया तो x निकल जाएगा ये फोर। तो जीरो कॉमा एट पॉइंट है, जीरो कॉमा एट कुछ यहाँ पर ले लें, और दूसरा पॉइंट क्या है बेटा, फोर कॉमा जीरो, तो ये इसका आधा फोर कॉमा जीरो, तो इन दोनों को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास लाइन टू आ चुकी है, ये कहीं पर इंटरसेक्ट करेंगे, वो इंटरसेक्शन पॉइंट भी हम निकाल देंगे इफ वी नीड. ओके, अब यहाँ पर पहले देखेंगे कि इधर इनको कौन सा एरिया चाहिए। तो यहाँ पर क्या किया, जीरो कॉमा जीरो पुट करके देखा, zero plus zero less than equal to eight, तो zero less than equal to eight, is it true? या जीरो जो है आठ से छोटा है। तो इधर आराम से फोकस करो, ये लाइन टू है, दिस इज लाइन टू, ये लाइन टू हमें या तो ये जीरो वाला पार्ट या ऑपोजिट टू जीरो की बात हो रही है। तो अभी क्या बताया कि zero is less than equal to eight, basically satisfy करता है। तो इधर से भी हमारे पास ये इस वाला, ये वाला पार्ट अपने पास आएगा। तो इन दोनों का कॉमन ले रहे थे ना, ये कह रहा है इधर, ये कह रहा है इधर, तो बेसिकली देखा जाए तो इस लाइन के नीचे और ऐसे आएगा, क्लियर हुआ? यहाँ से हम इनका वाला पार्ट हटा दें, इस लाइन के नीचे जाएगा और इस लाइन के भी नीचे जाएगा, ये भी हटेगा। तो दिख रहा है कौन सा अपना, ये ऐसे स्ट्रेट बना दिया तो ये वाला बन रहा है, क्योंकि इसके नीचे तो इसके नीचे लेंगे और इधर इसके नीचे तो इसके नीचे, तो ये अपने पास कॉमन एरिया आ रहा है, ये अपना कॉमन एरिया आ रहा है। अच्छा जी, okay, after that question is saying x greater than और इक्वल टू जीरो, x का वैल्यू जो है जीरो या जीरो से बड़ा, ये हमारे पास x का वैल्यू पॉजिटिव, तो y एक्सिस के इधर चलेगा। तो इस लाइन की हम लोग बात करें एक तरीके से, इसके इधर की बात हो रही है, उधर की बात हो रही है। सो, और साथ के साथ उसने बोला है अपने को क्या, ये तो इधर के बोल दिया इन्होंने कि x पॉजिटिव होना चाहिए, x ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, और एक और साथ के साथ बोला है y ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, जब भी क्वेश्चन कहे x ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो और y ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, मतलब वो आपसे क्या कह रहा है, positive x axis and positive y axis combinedly x और y दोनों ही पॉजिटिव है। ये कौन सा क्वाड्रेंट का नेचर है, फर्स्ट क्वाड्रेंट। x पॉजिटिव इधर इधर इधर, लेकिन y पॉजिटिव तो x y पॉजिटिव में ये, तो बेसिकली वो इधर और इधर की बात हो रही है। सो, कुछ आइडिया लगा कि अब हम कहाँ तक इसको लेकर के जा रहे हैं। X पॉजिटिव ऊपर, y पॉजिटिव इधर, मतलब x पॉजिटिव y पॉजिटिव, और इन दोनों का कंबाइंड, तो this is the common area which is the solution for the given system of equations. तो इन सबको हटाया, इधर से इन सबको हटा दिया, ये आ गया आपका कॉमन। तो ये इन चारों का कॉमन एरिया है, जिसमें एक पॉइंट हमें पता है जीरो कॉमा जीरो, इधर से हमें ये पॉइंट पता है फोर कॉमा जीरो, ये भी पता है जीरो कॉमा फोर। अब हमें ये पॉइंट निकालना पड़ जाता है, so definitely we can calculate. तो कैसे करेंगे इन दोनों लाइंस का इंटरसेक्शन पॉइंट, किन दोनों लाइन का, two x plus y equal to eight, और एक लाइन कौन सी थी, x plus two y equal to eight. इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है। तो मैंने क्या किया, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो two x minus x plus x, y minus two y minus y equal to zero, तो x equal to y. Okay, अब x की वैल्यू y यहाँ पुट कर दो, तो two x plus, sorry, two x plus x equal to eight, तो मिलेगा three x is equal to eight, तो x निकल के आ चुका है eight by three. What is your x, that is equal to y, so y equal to also eight by three. So यहाँ पर ये जो पॉइंट है, इसको p नाम दिया, that is eight by three comma eight by three.
इनका एक्चुअली यूज कब आएगा, अभी तो हम बस पॉइंट निकालना सीख रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में आई थिंक इन ट्वेल्थ क्लास में एक एलपीपी करके अपने पास चैप्टर आता है, एलपीपी है या समथिंग डिफरेंट है, मुझे नाम अभी याद नहीं आ रहा एकदम से। वहाँ पर अपने से इन सब चीज़ों के आंसर्स पूछे जाएंगे, मैक्सिमाइज, मिनिमाइज, तो जा करके बहुत अपना ये यूज में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ हम अभी क्या कर रहे हैं कि इनको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करके और इन चारों का नेचर, कोई पॉजिटिव कोई नेगेटिव, तो हमें देखा कि पहले वाले ने इधर बोला, सेकंड वाले ने इधर, थर्ड इधर, फोर्थ इधर, इन चारों का कंबाइंड जो है ये अपने पास आ चुका है। So this is the answer, clear. Okay, next question की बात करते हैं। Solve the following system of inequalities graphically. Three x plus two y less than equal to one fifty. फिर से अपने पास एक इक्वेशन है three x plus two y less than equal to one fifty. Second one x plus four y less than और equal to eight zero, and third one x less than और equal to fifteen, and fourth one y greater than और equal to zero, and fifth one, अच्छा यहाँ पे पांच आ गए, x greater than equal to zero. चलो तो सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। This is three x e plus two y equal to one fifty. तो यहाँ पर x को आपने जीरो सब्सटीट्यूट किया तो y निकलेगा सेवेंटी फाइव, है ना, एक पॉइंट ये निकल गया। जब आपने y को जीरो पुट किया तो x क्या निकलेगा फिफ्टी, एक पॉइंट ये निकल गया। Again this is a straight line, इस बार यहाँ पर काम करते हैं, ठीक। ये अपना जीरो कॉमा जीरो है, एक पॉइंट है zero comma seven, zero comma seventy five, zero comma seventy five मैंने कुछ यहाँ पर ले लिया, और दूसरा है fifty comma zero, fifty comma zero, इनको ज्वाइन करके एक लाइन बना दी, ठीक। अब भी हम बस आइदर दिस वन और दिस वन, इन दोनों में से एक साइन लगा करेंगे जिससे आइडिया लग जाएगा कि कौन सा इसका साइड है, अदरवाइज हम पूरा करेंगे तो वो अपने को विजिबल नहीं रहेगा। एक second, no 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 it is not right, ठीक है, ये हमने ले लिया फिफ्टी कॉमा जीरो, कोई बात नहीं। चलो दिस इज फिफ्टी कॉमा जीरो। अब यहाँ पर इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे जीरो कॉमा जीरो, तो इनका nature zero plus zero less than one fifty, तो जीरो जो है वन फिफ्टी से छोटा होता है, यस राइट, तो जीरो वाला ये वाला पार्ट ये कंटेन करेगा टिल हियर, ठीक है। सेकेंड लाइन अपने पास क्या है, Second line this one is x plus four y equal to eighty. तो आपने x को जीरो पुट किया तो y निकलेगा twenty, one of the point. जो आपने y को जीरो पुट किया है तो x निकलेगा अपने पास एट्टी। तो इसको सब्सटीट्यूट करो, zero comma twenty, zero comma twenty कहीं यहाँ पर ले लें, ठीक। और एक पॉइंट किया अपने पास एट्टी कॉमा जीरो, तो एट्टी कॉमा जीरो कहीं यहाँ पर आपने ले लिया। तो जब आप इन दोनों को ज्वाइन करोगे तो कुछ ऐसी लाइन बन जाएगी, ठीक है। पहले वाले ने कहा ऐसे जाएगा, अब डेफिनेटली ये नीचे ही कहेगा अपने को। तो लेट्स सी, यहाँ पर हमने जीरो कॉमा जीरो सब्सटीट्यूट किया तो zero plus zero less than और इक्वल टू एट्टी। क्या कहना चाह रहा है कि जीरो का वैल्यू जो है एट्टी से छोटा होता है, डेफिनेटली इट इज राइट। तो ये जीरो वाले पार्ट को कंटेन करेगा। तो अब इसका ये वाला पार्ट, ये वाला, तो देखो इन दोनों का हम कॉमन लेंगे तो इसके और इसके, अब तो इतना समझ में आ गया, इस लाइन और इस लाइन के इधर वाला पार्ट आएगा, ठीक है, इतनी बात clear. Okay, now third one is x less than और इक्वल टू फिफ्टीन, x की वैल्यू फिफ्टीन या फिफ्टीन से छोटी, ये पचास तो पंद्रह कुछ यहाँ पर ले लें, है ना, फिफ्टीन कॉमा जीरो, तो x की वैल्यू फिफ्टीन कॉमा फिफ्टीन से छोटी, तो x इक्वल टू फिफ्टीन एक लाइन बनाया, x की वैल्यू फिफ्टीन से छोटी, तो ये किधर भागेगा, लेफ्ट, लेफ्ट। तो अब हमें पता है कि दिस लाइन दिस लाइन, तो अब ये इधर की बात कर रहा है, सिर्फ ये वाला अपना पार्ट ऑफ सॉल्यूशन है, इसके साथ था तो ये वाला, ठीक। अब आगे क्या आ गया, x greater than zero y greater than zero, ये कंबाइंड के लिए बहुत आसान बना देते हैं आपके क्वेश्चन को। तो यहाँ से इसने बोला कि x सिर्फ ऊपर जाएगा, y से सिर्फ इधर जाएगा, x पॉजिटिव y पॉजिटिव। जैसे x पॉजिटिव y पॉजिटिव की बात आ गई तो we are locked in the first quadrant. Okay, तो यहाँ पर पहले पूरा भाग रहे थे, याद आ गया। और अभी हमारे पास ये फिफ्टीन वाली लाइन, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो बस हम इस तरह ही, ये हमारा आंसर का पार्ट है। तो ओ ए बी और सी, फोर पॉइंट से कवर्ड अपना रिक्वायर्ड सॉल्यूशन निकला है। तो आपको कभी इस तरीके से रिप्लाई करना है तो ओ ए बी और सी, तो ओ क्या है अपना ओरिजिन, ए क्या है ये point, that is fifteen comma zero, fifteen comma zero. अब बहुत आराम से बनाओगे और दिमाग में रखोगे कि कौन सा एरिया अपन ने लिया था, क्योंकि हम इधर की बात करें तो इसके बिलो, इधर की बात करें इसका इधर, तो इसका नीचे और इसका लेफ्ट, तो कंबाइंडली ये पार्ट आया। जैसे इन्होंने ऊपर के लिए बोला और राइट के लिए बोला, तो this is the required area. Okay, A point हमें पता है, बी सी पॉइंट की बात करें तो this is your zero comma twenty. अब बात आती है बी पॉइंट। बी पॉइंट है क्या, इस लाइन और इस लाइन का intersection point, this is your B. तो बेसिकली हम देखा जाए तो हमारी इस लाइन का तो कोई रोल ही नहीं बचा, ये लाइन जो थी अपनी इसका कोई रोल नहीं बचा। अच्छा, बी लाइन जो है, बी पॉइंट, एक तो x इक्वल टू फिफ्टीन का, Intersection point with this line जिस पर 0 20 और 80 कॉमा 0 था, तो 0 20 80 comma 0, this is your, this line is your x plus four y equal to eighty. B इसका और इसका इंटरसेक्शन पॉइंट है, कैन यू सी? तो x इक्वल टू 15 तो मिल गया, तो x plus four y equal to eighty में x की जगह 15 पुट किया तो plus four y equal to eighty, so 4y equal to 80 minus 15 that is equal to 65, so y you are getting 65 divide by 4। ऐसे करने से आपको ये भी आइडिया लग जाता है कि जो आपकी वैल्यूज आ रही हैं वो परफेक्ट है या नहीं। तो यहाँ से ये 20 से छोटा है और साफ दिख रहा है 20 से थोड़ा लोअर डायरेक्शन में अपना b मिलेगा। सो b के कोऑर्डिनेट मिल गए 15 comma sixty five divide by 4। Clear, समझ में आया यहाँ तक? तो ये अपना आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग करोगे इस क्वेश्चन को, फटाफट से स्टार्ट हो जाओ कि यहाँ पर दे रखा है solve the following system of inequalities graphically. System में सिर्फ 3 इक्वेशंस है लाइन की, a little different and little difficult because अब अपने पास 3 स्ट्रेट लाइन हो चुकी है। Two x plus y greater than equal to four, x plus y less than equal to three, two x minus three y less than और इक्वल टू सिक्स। तो सबसे पहले two x plus y greater than और इक्वल टू फोर, तो इसके साथ हमने बोला कि x को 0 पुट करो, आ, पहले लाइन लिख लो, तो two x plus y equal to four, तो क्या किया x को 0 पुट किया तो y निकल गया 4, और y को 0 पुट किया तो x निकल गया अपने पास 2। ठीक, डिनोट ही कर देते हैं, इधर आ जाओ। क्या कह रहा है zero comma four, zero comma four, और इधर कह रहा है zero comma sorry two comma zero, x की वैल्यू 2, तो ये लाइन ऐसे बनेगी, this is two comma zero, this is your origin. इनका नेचर क्या कह रहा है, जैसे आपने 0 सब्सटीट्यूट किया यहाँ पर, 0 प्लस 0 ग्रेटर देन और इक्वल टू 4, विच मीन्स 0 की वैल्यू 4 से बड़ी है, which is not true ever. तो 0 की वैल्यू 4 से बड़ी है मतलब वो ट्रू नहीं है। इसका कहने का मतलब है कि इसके जो, अ, सॉल्यूशन में 0 नहीं आएगा, 0 कॉमा 0, तो ये 0 के जस्ट ऑपोजिट वाला एरिया कंटेन करेगा, ठीक है, उस डायरेक्शन में जाएगा। Now second one that is x plus y less than और इक्वल टू 3। सो यहाँ पर x plus y equal to 3 लिया है ना, x को 0 पुट किया तो y 3 मिलेगा और y को 0 पुट किया तो x इक्वल टू 3 मिलेगा। मतलब x और y दोनों पे 3 3 पे ये कट करने वाला है। तो ये 2 था तो 3 यहाँ पर ले लिया, तो दिस इज 3 कॉमा 0, और ये 4 है तो 3 यहाँ पर ले लिया, दिस इज 4, तो ये हो गया 0 कॉमा 3। तो एक लाइन बनेगी ये वाली। तो ये अपनी लाइन सेकंड वन जिसको मैंने लिखा x plus y less than और इक्वल टू थ्री, ऐसा ही कुछ लिख रखा है। ओके, फर्स्ट लाइन भी लिख दो, two x plus y greater than और इक्वल टू फोर, यही आ रहा है। ओके, अब यहाँ पर जीरो कॉमा जीरो पुट करके देखते हैं, इधर zero plus zero less than और इक्वल टू थ्री, तो जीरो लेस देन और इक्वल टू थ्री, तो जीरो थ्री से छोटा है, is it true और not? Yes it is true. इसके लिए क्या है भाई स्टेटमेंट कि ट्रू है, तो ये जीरो कॉमा जीरो वाला कंटेन करेगा, तो ये वाला तो जा रहा था उस डायरेक्शन में, देखना आराम से। अब यहाँ पर थोड़ी सी केयरफुली अपने को काम करना है। ये वाला लाइन कह रहा है कि जीरो कॉमा जीरो को कंटेन करेंगे, तो ये भाई साहब इधर की साइड चल रहे हैं अपना। तो आई थिंक तुम्हें कॉमन जो पार्ट है वो दिख रहा होगा। यहाँ पर इस लाइन के थ्रू हम इस डायरेक्शन में मूव कर रहे थे, ठीक है। तो कॉमन पार्ट देखा, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इन दोनों लाइन का, इन दोनों लाइन का ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, इसको सपोज हमने ए डिनोट किया, तो ए से इन दोनों के बीच का जो एरिया है that is a common part, क्योंकि अदरवाइज यहाँ से ये ऊपर यहाँ से नीचे, तो बीच में कोई कॉमन नहीं है, तो this part is your common. इस तरीके से आगे जाएगा ये भाई साहब ऐसे और ये अपना ऐसे, तो ये पार्ट बीच में कॉमन आता रहेगा। क्लियर है? तो इतना पता चल गया इन दोनों लाइन के बीच वाला पार्ट, वो भी लोअर डायरेक्शन में, नॉट इन अपर डायरेक्शन। तो आप इसको यहीं पर थोड़ा सिंपल बनाते हो तो इसको सबको रिमूव कर दो, ठीक है। ये इनका कॉमन पार्ट आ गया, कैन यू सी? अब आ जाओ, अब अपने पास अब एक थर्ड लाइन और बची है, कौन सी है third line? Two x minus three y less than और इक्वल टू सिक्स। तो सबसे पहले लिखा two x minus three y is equal to six, तो यहाँ पर x को जीरो सब्सटीट्यूट किया तो y कितना मिलेगा, x को जीरो पुट करते ही y मिलेगा माइनस टू, और y को जीरो पुट करते ही x कितना मिलेगा अपने को थ्री। तो पॉइंट्स है जीरो कॉमा माइनस टू और एक है थ्री कॉमा जीरो। चलो थ्री कॉमा जीरो, तो थ्री कॉमा जीरो तो यही पॉइंट आ गया। Okay, and another one zero comma minus two, तो ये नेगेटिव डायरेक्शन में चला गया जीरो कॉमा माइनस टू। तो यहाँ पर थोड़ा सा अपने पास डिफरेंट है, ये जा रहा है, ये थर्ड लाइन होगी अपनी। थर्ड लाइन के क्वेश्चन लिख देते हैं two x minus three y less than और इक्वल टू सिक्स। अब आपको यही देखना है कि या तो ये वाला पार्ट कंटेन करेगा या इसके लोअर वाला पार्ट। तो इक्वेशन है अपनी two x minus three y less than और इक्वल टू सिक्स, तो substitute zero minus zero less than और इक्वल टू सिक्स, तो ये आ गया जीरो से सिक्स जो है बड़ा है, जीरो इज लेस देन और equal to six, definitely it is true. True है तो ये जीरो वाले पोर्शन को कंटेन करेगा, तो इस ब्लू लाइन के लिए या तो ऊपर या फिर ये लोअर वाला पार्ट।
सो ये इसके ऊपर चलेगा तो सारा ही पार्ट कंटेन करेगा, बट हमें पता है अभी तक हमारे पास ये कॉमन एरिया था, तो इसमें सिर्फ ये एरिया बच गया इनके पास। That is the required answer. तो ये छोटा सा जो ट्राइंगल बन रहा है ये अपना इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन है। अभी आपसे इसका एरिया नहीं पूछा जाएगा, बट पूछा जाता है तो ए कैलकुलेट करो, ये पॉइंट अपने पास है, ये पॉइंट कैलकुलेट करो। If you know the vertex of triangle तो आप लोग एरिया कैलकुलेट कर सकते हो, बचपन से पढ़ते आ रहे एक फॉर्मूला, राइट। तो अब आराम से देखो ए क्या है, इस लाइन का इस लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट, ये लाइन अपने पास है which one, x plus y equal to three, और ये लाइन क्या थी, two x plus y equal to four. Subtract कर दो, x इक्वल टू वन, जैसे मर्जी कर लो, x की वैल्यू वन यहाँ सब्सटीट्यूट करोगे तो y इक्वल टू निकल जाएगा टू, तो a पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स है वन कॉमा टू। बी हमने इसको नाम दे दिया बी पॉइंट, इसको नाम दे दिया सी, तो बी पॉइंट के coordinate already we know this is three comma zero, और सी पॉइंट क्या है, सी इस ब्लू लाइन और इस व्हाइट लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट है। आराम से देखो ब्लू लाइन क्या है अपने पास, twice x minus three y is equal to six and the white one is your two x plus y is equal to four. Subtract करोगे तो ये cancel, this is minus four y equal to two, तो y निकल गया बेटा minus one by two, y की value negative. We can see very easily जो सी पॉइंट है वो अपना फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में x पॉजिटिव y नेगेटिव। तो ऐसे आप अपना आंसर जो है क्रॉस चेक कर सकते हो। y का वैल्यू माइनस वन बाई टू कहीं भी पुट कर दो, इधर ही कर दिया, two x minus three y equal to six में put y equal to minus one by two, तो two x minus three into minus one by two equal to six, तो two x equal to six minus minus plus तो माइनस थ्री बाई टू, तो ये हो गया twelve minus three divide by two which is nine by two which is two x. तो x की वैल्यू हो चुकी है नाइन बाई फोर, तो x की वैल्यू नाइन बाई फोर, तो c जो पॉइंट है that is nine by four comma minus one by two. We can see C lies in fourth quadrant और वही पॉसिबल है क्योंकि सी फोर्थ में है, ए फर्स्ट क्वाड्रेंट में, इसीलिए एक्स और वाई बोथ आर पॉजिटिव और B lies on the x axis. तो आपसे क्वेश्चन इन फर्दर पूछता भी कि इसका एरिया क्या होगा, when can we calculate? Yes, चलो बेटा ये वाले क्वेश्चन आप जितने प्रैक्टिस करोगे उतना अपने को आसान लगेगा। Solve the following system of linear inequalities graphically. अच्छा, इनको ग्राफिकली भी कर सकते हो, नहीं भी करना है तो भी बहुत इजीली हम कर सकते हैं। देखो इसको पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये लिखा है number one, three x minus seven greater than two x minus twelve.
टू से मल्टीप्लाई किया। अब यहाँ पर थ्री एक्स, टू एक्स को उधर लाएंगे माइनस टू एक्स और ये माइनस ट्वेल्व उधर ले जाएंगे प्लस सेवन, तो यहाँ से मिला x greater than minus five. तो ये क्या कह रहा है, x की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी। इसको भी ग्राफिकली हम लोग डिनोट करते हैं कि x की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी, तो माइनस फाइव समथिंग है, तो x equal to minus five एक लाइन भी होती है that would be a parallel to y axis, that is a parallel to y axis. X equal to constant, एक लाइन रहेगी पैरेलल टू y axis. आगे यहाँ पर कह रहा है कि x की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी, तो माइनस फाइव से बड़ी मतलब इसके राइट में चलेगा। डन। सेकेंड वन कैलकुलेट करते हैं, six minus x greater than eleven minus two x. Two x को उधर उठा के लाओ, साइन चेंज हो जाएगा, एंड सिक्स को उधर ले जाओ तो माइनस सिक्स, तो this is x greater than, और ये क्या कह रहे हैं भाई साहब फाइव, तो ये कह रहे हैं एक्स की वैल्यू फाइव से बड़ी। चलो इधर आ जाओ, फाइव ऑलवेज पॉजिटिव, तो x इक्वल टू फाइव, पहले हमने एक लाइन ड्रॉ किया और वो कह रहा है कि x की वैल्यू फाइव से बड़ी, तो यहाँ पर देखो इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या कह रहा है, ये जो है yellow line, this one is like completely x की वैल्यू माइनस फाइव से बड़ी, तो इनफाइनाइट तक जा रहा है, राइट। नाउ आपके पिक्चर में आया x ग्रेटर देन फाइव, तो ये भाई साहब सिर्फ फाइव से बड़े की बात कर रहे हैं, तो इन दोनों का कॉमन पार्ट क्या है, डेफिनेटली x ग्रेटर देन फाइव। तो यहां से देखने पर अपने को मिल गया है कि x greater than five is the right answer. यहां पर चेक करेंगे तो नंबर लाइन पर बनाएंगे, ये माइनस फाइव है, ये फाइव है, माइनस फाइव से बड़ी इधर चले गए, ये कह रहे हैं फाइव से बड़ी इधर चले गए, कॉमन देखा तो फाइव से बड़ा, तो यहां से निकल गया x ग्रेटर देन फाइव। ठीक, समझ में आ गया, क्लियर है बेटा। चलो आगे कुछ अपने पास क्वेश्चंस हैं जिनमें थ्योरी है। The water acidity in a pool is considered normal when the average pH reading of three daily measurements is between 8.2 and 8.5. यहाँ पर फिर से मुझे एक वर्ड दिखा, दिस वन एवरेज। ऐसा क्वेश्चन हम एक लास्ट क्लास में भी आई थिंक कर चुके हैं कि कह रहा है average pH reading of three daily measurements is between 8.2 and 8.5. Okay, if the first two pH readings are this and this, तो कुछ आइडिया लगा, average of three pH reading जो है हमेशा एट पॉइंट फाइव से छोटी हैं और एट पॉइंट टू से बड़ी हैं, यही कह रहा है। और एवरेज किसका निकलवा रहा है, थ्री पीएच रीडिंग्स का, जिसमें से एक रीडिंग दे रखी है, एक रीडिंग दे रखी है। Find the range of pH value for the third reading that will result in the acidity level being normal. So सबसे पहले let the third reading of pH that is x. अब निकालेंगे average of all these three readings, average of three pH reading. भाई Chemistry में पढ़ते हैं ना थोड़ी बहुत पीएच रीडिंग, तो तुमको तो आइडिया होगा, मैं तो Chemistry नहीं पढ़ती ना। तो फर्स्ट दे रखी है 8.48 प्लस सेकंड दे रखी है 8.35 और थर्ड हमने अज्यूम किया है x। और एवरेज निकालने के लिए क्या करते हैं, sum of the number divide by total number of numbers. तो थ्री अपने पास क्या है रीडिंग से, तो divide by three, this is your pH reading का एवरेज। Uh, तो बस यहाँ पर ये 8.2 से uh, बड़ा है, which one, 8.48 plus 8.35 plus x and divide by 3 less than 8.5। ठीक है, इज इट क्लियर? भाई दोस्तों अपना सिलेबस खत्म होने को है, आराम से पढ़ो, ये लास्ट सिलेबस वाली क्लास है, इसके बाद सिलेबस कंप्लीट है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताना कि अभी हमें एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइज करनी है या फिर कोई पर्टिकुलर टॉपिक फिर से डिस्कस करना है थ्रू क्वेश्चंस। अब हम थ्योरी की बात बिल्कुल नहीं करने वाले, थ्योरी ऑलरेडी हमने सबकी कंप्लीट की है। तो किस चैप्टर के क्वेश्चंस करने में आपको इंटरेस्ट है? थ्री डी ज्योमेट्री के क्वेश्चंस करने हैं या हम लोग ने कोनिक किया था, प्रोबेबिलिटी, पीएनसी, ट्रिग्नोमेट्री, सारा सिलेबस अपना हो चुका है as a theory plus question as well as, but still आप लोगों को कोई एनसीईआरटी एग्जाम्पल करने हैं उसके लिए आप बता सकते हो। रेस्ट हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, और नहीं तो नहीं तो बात की बात है बाद में। Multiply with three on the both side, तो 8.2 इंटू थ्री, इधर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्टीमेटली कट जाएगा। यहाँ पर इसको ऐड करते हैं eight plus five three one, तो five plus three eight point eight eight sixteen plus x whole divide by three, three से three cancel, and here we have eight point five into three. Okay, eight point two को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर आ जाओ, एट पॉइंट टू इंटू थ्री, ये कितना मिल गया sixteen point eight three plus x less than eight point five into three.
चलो three into two six, three into eight twenty four, less than sixteen point eight three plus x less than three into five fifteen, three into eight twenty four, so it is twenty five, twenty five point five. So यहाँ से twenty four point six minus sixteen point eight three x, twenty five point five minus sixteen point eight three, तो ये x लेस देन यहाँ पर ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, इधर इसको सब्ट्रैक्ट करना है, करो भाई, तो ये आएगा सेवन नाइन तो वन। अच्छा इसको नॉर्मल कर लो, तो लिखा है twenty four point six zero and this is sixteen point eight three, तो यहाँ पर सेवन, दिस इज नाइन, तो sixteen minus nine it is seven again, this is seven, तो seven, that's it. Wow, seven point seven seven, right. And here we have 25.5 and subtract 0, 16.83. So this is 7, uh, this is 9, this is 6, and here we have 7, so this is 8. Clear? Hmm, right. Yeah, so this is 8.67. तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा था अपने को, uh, find the range of pH level for the third reading. So range we are getting that it is greater than 7.77 but it is lesser than 8.67. So you can write it down, range for third reading of pH level क्या है, uh, 7.77 to 8.67. That's it. Done. समझ आया कि किस तरीके से जो अपने पास लैंग्वेज में लिखा है क्वेश्चन उसको कन्वर्ट करना है। Now come to the next question, the longest side. देखो ट्राइंगल के बारे में थोड़ी सी थ्योरी है। सो ट्राइंगल के बारे में थोड़ा बहुत अपने को बेसिक ज्ञान होना जरूरी है। जो सबसे बड़ा एंगल होता है उसके सा, सामने वाली साइड सबसे बड़ी, जो एंगल सबसे छोटा उसके सामने वाली साइड सबसे छोटी। अब आपके दिमाग में सडनली आया कि जब दो एंगल सेम है तो जब दो एंगल सेम है तो दो साइड सेम रहेंगी, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है the longest side of a triangle is twice the shortest side. Okay चलो, तो पहले हमने इस तरीके से बनाया ट्राइंगल। तो longest side A B C is twice the shortest side, है ना। तो मैंने ले लिया लेट द शॉर्टेस्ट साइड, इसको ले लिया एक्स, और यहाँ पर मैं सबसे छोटी वाली ना इसको ले लिया ये एक्स, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब उसने कुछ नहीं बोला लॉन्गेस्ट कौन सी है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, longest side is twice the shortest side. तो लॉन्गेस्ट साइड निकाल दिया हमने, टू एक्स आ गया, तो एक साइड इसकी टू एक्स आ गई, ठीक है, और एक साइड हमने ले रखा है एक्स। आगे कह रहा है इन द थर्ड साइड, भाई एक लॉन्गर साइड हो गया, एक शॉर्टेस्ट साइड हो गया। तो सपोज करो मैंने यहाँ पर इस तरीके से बोला कि ये हमारे पास लॉन्गेस्ट थी ए बी, है ना, और ये थर्ड साइड बच गई, तो third side, third side is two centimetre longer than shortest side. Wow, मतलब सिर्फ एक वेरिएबल लेकर के हमने तीनों के तीनों साइड्स को कैलकुलेट कर लिया। शॉर्टेस्ट साइड ले लिया एक्स, तो कह रहा है longest side is equal to twice of the shortest side, तो this is twice of x. Now question is saying third side, third side is two centimetre longer than the shortest side. यहाँ पर ट्वाइस नहीं कह रहा, लॉन्गर कह रहा है, मतलब जितनी भी उससे दो सेंटीमीटर और बड़ी है, तो टू प्लस एक्स, तो थर्ड साइड निकल के आ चुकी है। तो हमारे पास देखा जाए तो तीनों साइड हमने निकाल दी। Suppose this is two x, this is x, तो this is x plus two. Okay, if the perimeter of the triangle, what is perimeter? Perimeter किसे कहते हैं? उसके साइड्स का सम। स्क्वायर की पेरीमीटर, सर्कल की पेरीमीटर, अपने पास ट्राइंगल की पेरीमीटर। पेरीमीटर मतलब कि ये जो साइड्स हैं इनका सम, है ना। तो perimeter of the triangle, so यहां पर लिखो पहले perimeter of triangle which is sum of the side, sum of the side. तो हमारे पास सारी साइड आ चुकी इन टर्म्स ऑफ एक्स, तो सबसे छोटा, फिर third one x plus two, और सबसे longest this is two x. तो हमने इसको कैलकुलेट किया two x, three x, four x, तो this is four x plus two. तो this is the perimeter of triangle and according to question A is more than one sixty six. Question कह रहा है कि perimeter of triangle is more than one forty four, one sorry one sixty six, one sixty six, तो more than one sixty six, it is not saying more than और equal to, it is saying more than one sixty six. तो पेरीमीटर जो है हमारी वन सिक्सटी सिक्स से बड़ी है, तो पेरीमीटर को लिख दो four x plus two which is greater than one sixty six. अरे इस तरीके के क्वेश्चन तो कितने सारे किए हैं। एक्स में वेरिएबल, सॉरी एक्स एक वेरिएबल है तो सिंगल वेरिएबल में एक इनइक्वालिटी है, तो four x is greater than one sixty six minus two, तो four x is greater than one sixty four. Now just divide by 4, so 164 divide by 4, so x greater than 4 and 1, तो x की वैल्यू 41 से बड़ी है। तो आगे कह रहा है find the minimum length of the shortest side. अब आ जाओ, minimum length of the shortest side. अभी क्वेश्चन ने कुछ बोला है क्या? लॉन्गेस्ट कुछ नहीं बोला, सिंपली बोला है उसने कि, अ, ट्राइंगल इज मोर देन 166 है ना, और शॉर्टेस्ट साइड अपने पास क्या है, स्मॉल एक्स। तो find the minimum length of the shortest side. वो कह रहा है कि हमारे पास जो एक्स है, x is your shortest side, तो इसकी वैल्यू आ रही है ग्रेटर देन 41। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि minimum, minimum length of shortest side. अब देखो बेटा यहाँ पर क्वेश्चन ने एक और चीज मेंशन करनी चाहिए थी कि हमारी जो साइड्स की लेंथ है वो या, अ, इंटीजर रही, पॉजिटिव इंटीजर, नेगेटिव में तो हम वैसे ही बात नहीं कर सकते। तो 40 से जस्ट बड़ा, 41 से जस्ट बड़ा इंटीजर क्या आ जाता, 42। तो अब यहाँ पर लिख दो, वैसे क्वेश्चन लिखेगा x is an integer, x हमारा एक इंटीजर है, तो 41 से जस्ट बड़ा इंटीजर क्या होता है, 42। और इंटीजर नहीं है तो भाई 41.1, 41.00001। तो इसीलिए या तो वो कहता है यहाँ पर मोर देन और इक्वल टू, तो इक्वल टू आ जाता तो डायरेक्टली हम कह देते एक्स का मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगा 41, बट वो मिनिमम की, अ, इक्वलिटी की बात नहीं कर रहा, तो x is an integer, then in that situation minimum length of shortest side, that shortest side is x, तो उसका वैल्यू हो जाएगा 42। क्लियर, समझ में आ गया? तो सिर्फ उसने मिनिमम साइड, अ, शॉर्टेस्ट पूछा है, बाकी का कुछ भी पूछता है, you can put the value of x, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक्स ही अपना है जो वेरिएबल है, अदरवाइज तो सारे कॉन्स्टेंट्स हैं। Clear? Okay, so now next question is your, a company manufactures cassettes, its cost and revenue functions are this and this. आपको थोड़ी बहुत, अ, समझ में आता है कि कॉस्ट और रेवेन्यू डिफरेंस क्या है। बेसिकली कॉस्ट से मीनिंग है कि आप कितना, अ, किसी बिजनेस को स्टार्ट करने में, यहाँ पर एक तरीके से बिजनेस क्या अपना कंपनी है जो कैसेट्स को मैन्युफैक्चर करती है, तो इट इज, अ, लाइक बिजनेस। तो कॉस्ट मतलब आप कितना पैसा लगा रहे हो, ठीक, कितना पैसा आपने लगाया, और रेवेन्यू का मतलब है जितना आपको, अ, एज अ रिटर्न में मिलेगा। बेसिक सा आइडिया समझो कि आपने पैसा लगाया, सपोज करो छोटा सा बिजनेस, आपने कहा कि मैं नोटबुक्स खरीद के बाकियों को बेचूँगा, तो आपने 10 रुपए की एक नोटबुक खरीदी और आपने उसको 9 रुपए में बेचा तो लॉस हुआ ना, और आपने उसको 12 रुपए में, मतलब 10 से ज़्यादा रुपए में स-, उसको बेच दिया तो आपको फायदा हो गया। क्लियर है? तो उसको बोलते हैं कि रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, बेसिकली आप पैसा कमा रहे हो। तो यहाँ पर वो कहना चाह रहा है कि ये जो फंक्शन है ये कॉस्ट का है कि इतना कॉस्ट हम लगा रहे हैं, और ये रेवेन्यू का है कि इतना हमें मिलेगा। तो whereas x is the number of cassettes, यहाँ पर एक्स जो है ना variable, that is number of cassettes. Okay, and आगे कहना चाह रहा है number of cassettes produce and sold in a week, how many cassettes must be sold by the company to realise some profit.
ये है मेन इंपॉर्टेंट, प्रॉफिट चाहिए, प्रॉफिट चाहिए तो अपना रेवेन्यू जो है कॉस्ट से ज़्यादा होना चाहिए। सो सिंपली ये बात अपने को पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन देखा जाए तो बहुत आधा अधूरा है, आप इस बात को इग्नोर करके चले जाते हो। तो क्वेश्चन को चाहिए प्रॉफिट, मतलब सबको ही प्रॉफिट चाहिए, तो बस प्रॉफिट के लिए कह रहे हैं कि रेवेन्यू जो हमारा है शुड बी ग्रेटर देन जो कॉस्ट आपने लगाई है। सिंपल, ये इनइक्वालिटी आपने लिख लिया, क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। तो this is the important thing. गलती से क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन बना रहा है तो वो लॉस की भी बात कर सकता है कि भाई कंपनी लॉस में चली गई तो क्यों गई होगी, तो आप वहां पर क्या करोगे, रेवेन्यू जो है हमारा कॉस्ट से कम हुआ होगा सिचुएशन में। तो लिखो रेवेन्यू क्या है, forty three x greater than and this is your cost, तो यहाँ पर लिखो twenty six thousand plus three thirty x, x calculate करते हैं। So forty three x minus thirty x and greater than twenty six thousand. तो forty three minus thirty it is thirteen x greater than twenty six thousand. So x thirteen से डिवाइड किया, twenty six thousand divide by thirteen, तो x greater than two thousand, तेरह दूनी छब्बीस, तो x की वैल्यू क्या है, टू थाउजेंड से बड़ी है। तो कह रहा है where is x is the number of cassettes produced and sold in a week. तो how many cassettes must be sold by the company to realise some release some profit. तो कह रहा है मिनिमम कितनी कैसेट्स जो है उनको बेचनी है, तो मिनिमम कितनी कैसेट्स आ गई बेटा, मोर देन टू थाउजेंड। तो you can say in this way, क्योंकि इक्वल टू थाउजेंड आप लिखते हो यहाँ पर एक्स की value, so both will be equal. तो जब रेवेन्यू और अपनी कॉस्ट की इक्वल है तो इस सिचुएशन में आपको कोई प्रॉफिट नहीं है, इस सिचुएशन में कोई प्रॉफिट नहीं है। भाई आपने दस रुपये लगाए, दस रुपये का ही सामान आपने बेच दिया, तो आपके हाथ में क्या मिला, जीरो। उसको प्रॉफिट थोड़ी बोलोगे कि वाह आज तो मजा आ गया। भाई एक रुपये भी आपने अर्न किया, टेन परसेंट मतलब टेन रुपये लगा करके एक रुपये भी कम अर्न करते हो, it is a profit, just an example. तो इक्वल में प्रॉफिट नहीं होता, तो यहाँ पर हमने इक्वलिटी का साइन नहीं किया। तो क्वेश्चन कह रहा था how many cassettes must be sold by the company to realise some profit. तो एक्स की मिनिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए, टू थाउजेंड से बड़ी। और कैसेट्स ऐसा तो नहीं ना कि आधा बेच दोगे कि भाई तोड़ के आधा बेच दिया, कि दो हज़ार मिनिमम है तो दो हज़ार से आधी ज़्यादा पूरी एक कैसेट इंक्लूड करोगे। So minimum cassette, minimum value of x is equal to two thousand one. Two thousand के अगली काउंटिंग क्या आती है, दो हज़ार एक, ठीक है। तो हमारे पास कैसेट्स हमेशा एक पॉजिटिव इंटीजर ही क्वांटिटी है, तो टू थाउजेंड का अगला मतलब टू थाउजेंड वन। तो मिनिमम की बात कर रहा है, किसी के दिमाग में ये तो नहीं आ रहा मैक्सिमम कितना, मैक्सिमम जितनी मर्जी बेच दो, दो हज़ार एक तो हमें मिनिमम बोला है, दस हज़ार, दो लाख, कितने भी बेचो प्रॉफिट तो होगा। वो कह रहा है मिनिमम कितने हम बेचें कि हमें प्रॉफिट हो जाए। So this is the solution. Clear है? इस क्वेश्चन से बेटा हमेशा अपने को एक क्वेश्चन मिलता ही है एग्जाम में, तो यू शुड अंडरस्टैंड कि क्या लिखा है, रटना नहीं है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा रेवेन्यू कॉस्ट का मैम ने बताया छाप दो। प्रॉफिट है तो ये बात करेंगे, वो कहेगा ना प्रॉफिट ना लॉस, तो वो शुड बी इक्वल। क्वेश्चन कहता है कि लॉस कब हो सकता है, तो रेवेन्यू जो है अपना कॉस्ट से कम आएगा तो हमें लॉस हो जाएगा। ठीक है, is it clear? I think हम लोग सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके हैं, अपने सारे टाइप के हमने linear inequalities में क्वेश्चंस किए हैं। ये linear inequalities आपको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में हमारे एक एलपीपी करके चैप्टर आते हैं। एलपीपी में आपके linear inequalities का नेक्स्ट स्टेप है, मतलब वहां पर आपको linear inequalities कोई नहीं समझाएगा क्योंकि linear inequalities आपने पढ़ी है, वहां से आगे हम लोग एलपीपी में बात करेंगे और क्वेश्चंस का लेवल भी थोड़ा डिफरेंट और डिफिकल्ट होता है। तो अच्छे से इनको करो, two variable three equations, two variable four equations को कंबाइंड करके जो सॉल्यूशन निकलेगा तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने की एक हैबिट बना लो। एंड अलोंग विद जो थ्योरी वाले क्वेश्चन हैं उनको देख करके आप भागते हो तो उनको प्रैक्टिस जरूर करना है। And just let me know कि नेक्स्ट क्लास में क्या करने का मूड है अपने को, किसी पर्टिकुलर चैप्टर के अपने को बैक एक्सरसाइज डिस्कस करना है या फिर अब लेवल इंक्रीज करके अपने को आईआईटी का कवर करना है। Whatever you want in the like mathematics, just let me know. ठीक है, चलो भाई पढ़ते रहो अच्छे से, आप लोग के एग्जाम्स आने वाले हैं, किसी के चल रहा है, so all the best for your exams. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।